हाँ जी क्याल चाल आप सभी अच्छे होंगे किसी भी स्किल को मास्टर करने के लिए आपके बेसिक स्ट्रोंग होने बहुत जरूरी है हमारी फास्ट बोलिंग मास्टर क्लास के पहले एपिसोड में हम ऐसी तीन चीजों के पर बात करेंगे जो किसी भी फास्ट बोलर के grip के बारे में अपकी wrist position के बारे में आपकी arm movement के बारे में कि आएए अब बात करते है grip bağ के बारे में उसको चीब करने के लिए मैं आपको то में बताता हूं आपको ज़्यादा उगलियों को पास नहीं रखना चिपका के नहीं बहुत ज़्यादा वाइड रखना जो गृप है दोनों फिंगर से जिसले सिंद आपको नहीं हो पनुत पकड़ना नहीं बहुत ज्यादा लूस पकड़ना एक आपको comfortable grip रखनी है जिससे आप बोल को अराम से release कर सके different different swing कराने के लिए different different grip होती है वो मैं आपको आने वाली वीडियो में जरूर बताऊंगा लेकिन आज मैं आपको एक basic grip बता रहा हूँ तो आपको जो चीज़ ध्यानक नहीं है वो है आपकी जो दोनों fingers है हलका उसमें gap रहे दोनों seam के उपर है साथ ही आपका थम नीचे रहेगा और बोल को बहुत ना टाइट पकड़े ना बहुत ज्यादा slow पकड़े एक comfortable grip रहे जिससे आप आराम से बोल को release कर सके grip को improve करने के लिए जो मैं आपको drill बताता हूँ आपको basically grip करना है बोल को and ऐसे seam पे roll करना है इस तरीके से खाली आपको ऐसे इस तरीके छोड़नी देना आपको पुरा feel करना है बोल को roll होते वे उससे कि आपको बोल पुरा seam पे चले इस तरीके से दूसरी drill आप कर सकते हैं आप बोल को सीधा पकड़के इस तरीके से उचाल सकते हैं जो कि आपको roll seam पे चले दिन में रहा हूँ 200-300 बार आप इस जिच को जरूर रिपीट करें और आप देखेंगे कुछी weeks में आपकी grip improve हो जाएगी इसके बाद आप बात करते हैं हमारी wrist क लोग रहनी चाहिए अगर मैं आपको बता हूँ जब आपने action में आएंगे और रिलीजिंग पॉइंट पाएंगे तो आपको यहां पर पूरा ऐसा लोक होना चाहिए ऐसे आपका यहां लूज नहीं होना चाहिए आपका यहां पर फूरा लोक रहेगा और यहां से आप इस को लोक रखना है एंड फर्म रखना है इससे क्या होगा जो आपकी सीम पोजिशन है वो सीधी जाएगी साथ ही आपको ओफ दा विगट आपको एक निप मिलेगा और आपका पेस इंपरूब होगा तो इसी का जरूर धियान रखे इसके बाद हम बात करेंगे हमारे arm movements के बा सब्सक्राइब वह बहुत जाएगा थैसा टाला यह वह दा बैद करी आएगे ब्रूण चीजा यह फूरूर घ्यान रखना जाएगे वूर जाए वह अंपने चीज में पूर नहीं करना बस आपको ध्यान एक्टने वाली बात है जब आपका वहा आपका स्टेट एक्स्टेंड करेगा एन ऊपर जाएगा इस तरीके से जब आप एड़ पॉइंट डेलिवरी आएंगे तो आपको एक बीच मेरे ना भोजाता इधर आए ना भोजाता सीधर एक मीडियम आपको 11 क्लॉक क्या स्पास रखना है और यहां से आपको रिलीज करना नॉन बॉलिंग आम के बारे में अगर मैं बता हूं तो वो भी एक बहुत परसनल चीज है किसी-किसी बॉलर का जैसे आपने जेमस एंडरसन को देखा होगा उनका हाथ बिलकुल ऐसे खुल के स्टेट आता है किसी-किसी बॉलर का जैसे भूबनेशर को मार है वो आकर उसको पुल डाउन करते है मैं अपनी परसनल बात करूँ तो मैं भी उपर हाथ को एक्सेंड करके पुल करता हूँ ध्यान लखने वाली जो बात है फ्रेंट डाम में वो आपका हाथ हमेशा टार्गेट की तरफ होना चीज है और तेज होना चीज है चाहे आप उसको खुल के लेक है आपको जो ध्यान रखना है वो आपको टार्गेट की तरफ रहे और तेज आए तो जब भी आप बोलिंग करेंगे आप इन तीजी जोगा जरूर ध्यान रखें आपकी ग्रिप आपकी रिस्ट पोजिशन साथ में आपकी आम मूवमेंट अगली वीडियो में मैं आप से बात करूंगा टाइपस ओफ बोलिंग एक्शन के बारे में कितने कितने तरीके के बोलिंग एक्शन होते हैं और कैसे कैसे वाप उसको इंप्रूव कर सकते हैं उस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूले एंड चैनल पर बने रहे एंड आई होप आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप जरूर शेर करें थैंक यू